हेलो एवरीवन, मैं भूपेंद्र सिंह एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने करियर प्लेटफॉर्म prince academy पर। सो यार, आज हम अपने articles के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं। आज मैं आपसे बात करूंगा ओमिशन ऑफ articles के बारे में। सो, आगे बढ़ने से पहले सबसे पहले हमारे क्वेश्चंस ऑफ द डे की तरफ मैं चलता हूं। आप इस पेज का स्क्रीनशॉट ले लीजिए और मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर इनका आंसर ज़रूर दीजिएगा। अब चलते हैं हमारे last questions of the day को जो डिस्कस करते हैं हम। मैंने जो आपको होमवर्क वाले क्वेश्चंस दिए थे ज़रा उनकी बात करते हैं। देखते हैं यार यहाँ पर अब सबसे पहला क्वेश्चन है, Anurag is eclipsed by his wife who is cleverer and amusing than he is. तो यहाँ पे देखो यार, यहाँ पे सीखना क्या है हमें, एंड लगा हुआ है और एंड से पहले जो है हमारे पास कंपैरेटिव डिग्री है, तो एंड के बाद भी क्या आएगा, एंड के बाद भी कंपैरेटिव डिग्री ही आती है। और अम्यूजिंग को हम कंपैरेटिव डिग्री में कैसे कन्वर्ट करते हैं, इसके आगे मोर ऐड करके, ठीक है। तो सॉल्यूशन देखते हैं, add more before amusing, both are, both more amusing and cleverer, it should be cleverer must be in the same degree, ठीक है। एंड से पहले और एंड के बाद जो भी आते हैं वो सेम डिग्री के अंदर होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद आगे चलते हैं, नेक्स्ट कहता है the two first to arrive, the the two first to arrive were the luckiest of us. यार देखो यहाँ पे पहले ही मुझे पता चल गया, मतलब बोलने में भी चीज़ें कभी कभार बहुत ज़्यादा अजीब हो जाती हैं। देखो यहाँ पे ये टू फर्स्ट नहीं होता है, फर्स्ट टू होता है, ठीक है, द फर्स्ट टू, ठीक है। तो यहाँ पे ये जो हो जाएगा, ये हो जाएगा फर्स्ट टू के अंदर हमें कन्वर्ट करना है, ठीक है। फिर उसके बाद थर्ड देख लेते हैं हम, one of the billions of stars in the galaxy how much are suitable for life. So यार देखो यहाँ पर एक चीज़, यहाँ पर यहाँ पे हाउ मच लगा हुआ है और हमारे स्टार्स क्या है, इसको हम काउंटेबल नाउन्स की कैटेगरी में डालते हैं। ऑल दो जो स्टार्स होते हैं वो हमारे काउंटलेस होते हैं, बट वो अनकाउंटेबल नहीं होते, उनको हम काउंटेबल नाउन के कैटेगरी में ही गिनते हैं। सो यहाँ पे स्टार्स के साथ यहाँ पे क्या आना था, हाउ मैनी आना था, ठीक है। सो ये हमारा इसका करेक्शन हो जाएगा। सो, uh, मुझे सबसे पहले जो आंसर किया है, एक सेकंड में देख लेता हूँ। हाँ जी, हाँ, सबसे पहले मुझे आंसर किया है आर्यन खंडेलवाल ने, ठीक है, आर्यन खंडेलवाल। ऑलराइट, सो चलते हैं यार आगे, अब हम अपने ओमिशन ऑफ articles की तरफ बढ़ते हैं। सो हेडिंग लगा लीजिए अच्छे से, ओमिशन ऑफ articles.
देखो, इनसे पहले वाले लेक्चर्स के अंदर मैं आपसे बात कर रहा था कहाँ कहाँ articles लगते हैं। अगर मैं दा की बात कर रहा था तो पहले हमने पूरी लिस्ट देखी थी कि दा हम कहाँ इस्तेमाल करते हैं, फिर हमने ए और एन के बारे में जाना, ए और, ए और एन कहाँ लगते हैं। अब कुछ रूल्स ऐसे भी होते हैं जिनके साथ हमें आर्टिकल नहीं लगाना होता बट हम लगाते हैं, ठीक है। सो कहाँ कहाँ हमें नहीं लगाना है उसकी मैं आपसे बात करता हूँ। सो पहला रूल नंबर हमें कहाँ नहीं लगाना, कहाँ हमें ओमिट करना है, वो है before names of days and month, ठीक है। मंथ और डेज के पहले हम क्या articles का इस्तेमाल नहीं करते, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल मैं आपसे बात कर लेता हूँ, एग्जाम्पल मैं आपसे कहता हूँ she will go on Monday, ठीक है ना। सो यहाँ पर क्या हो जाएगा, she will go on Monday हो गए। यहाँ पर she will go on a Monday, she will go on the Monday, ऐसे नहीं होता, she will go on Monday, ठीक है। उसके बाद they are getting married in January, ठीक है, इन जनवरी। सो यहाँ पर ये इन द जनवरी नहीं होता, इन अ जनवरी नहीं होता, they are getting married in January. Done. चलें आगे बढ़े, रूल नंबर टू आगे देखते हैं। आ, जब भी हमारे सब्जेक्ट्स के नेम होते हैं तो उससे पहले भी हम आर्टिकल का इस्तेमाल नहीं करते। सो इसको ऐसे लिख लो, बिफोर नेम्स ऑफ सब्जेक्ट्स, ठीक है। सो इसके अंदर आप ऐसे लिख सकते हो, she has no interest, I am sorry, in mathematics, ठीक है। सो इन द मैथमेटिक्स नहीं होता, इन अ मैथमेटिक्स नहीं होता, सिर्फ मैथमेटिक्स होता है, इन मैथमेटिक्स, ठीक है। फिर इसको ऐसे भी लिख सकते हो, biology is her favourite subject, ठीक है, फेवरेट सब्जेक्ट। तो यहाँ पर अ बायोलॉजी नहीं होता, द बायोलॉजी नहीं होता, सिर्फ बायोलॉजी होता है। डन। आगे चलते हैं।
रूल नंबर थ्री हमारा कहता है before the names of languages, before names of languages, languages के नाम के पहले भी हम द articles का इस्तेमाल नहीं करते। जैसे कि मैं कहता हूँ ही can not speak French, ठीक है ना। सो यहाँ पे क्या हो जाएगा, he can not speak French, ये ऐसे नहीं होगा he can not speak the French, right. उसके बाद आप लिख सकते हो she is learning Marathi, ठीक है ना। सो लैंग्वेजेस के नाम से, लैंग्वेजेस से भी पहले हम क्या articles का इस्तेमाल नहीं करते। उसके बाद डिजीजेस के नाम से पहले भी हम क्या articles का इस्तेमाल नहीं करते हैं, लेकिन कुछ इसके अंदर एक्सेप्शंस हैं, वो मैं आपसे बात करूंगा। बिफोर नेम्स ऑफ डिजीज, ठीक है, एग्जाम्पल लेते हैं, मैं कहता हूँ AIDS is spreading like wildfire, ठीक है। सो यहाँ पे द एड्स, आ एड्स ऐसे नहीं होता है, सिर्फ एड्स ही होता है, ठीक है। He is died of cancer, ठीक है। So the cancer, a cancer नहीं होगा, लेकिन इसके अंदर जो एक्सेप्शंस है वो लिख लीजिए आप नोट पॉइंट लगा के। कुछ डिजीजेज हैं उनसे पहले दा का इस्तेमाल होता है, ठीक है, दा उसमें इस्तेमाल होता है, और वो कौन-कौन सी डिजीज़ है, जैसे कि, अ, आप ऐसे कहोगे द मिसल्स, ठीक है, फिर द प्लेग, ठीक है, फिर आप कह लो द मम्प्स। तो ये कुछ एक्सेप्शंस है जिनके आगे आर्ट, आर्टिकल दा का इस्तेमाल होता है, मिसल्स, प्लेग और मम्प, ठीक है। सो ये आपको ध्यान रखना है। उसके बाद बात करता हूँ, और आर्टिकल हमारा कहाँ इस्तेमाल नहीं होता, आर्टिकल हमारा इस्तेमाल नहीं होता, रूल नंबर फाइव के अंदर आप नोट कर लीजिए, आ, फेस्टिवल के नेम्स और जो सीजन्स के नेम होते हैं उनके आगे भी हम articles नहीं लगाते हैं। तो आप लिख लो before names of festivals and seasons, ठीक है, फॉर एग्जाम्पल पहला आप लिख लो इसके आगे, he will go to Canada, he will go to Canada in winter. ठीक है, so he will go to Canada in the winter, in the summer नहीं होगा, इन विंटर, सीजन्स के आगे नहीं लगता है। ठीक है, इसके आगे एक और लिख लो example, she celebrated, she celebrated Christmas with her friends. तो इसके अंदर शी सेलिब्रेटेड द क्रिसमस नहीं होगा, सिर्फ क्रिसमस ही होगा। ठीक है, और उसके बाद रूल नंबर सिक्स आप नोट कर लीजिएगा। और, आ, हाँ, रूल नंबर सिक्स के अंदर आप नोट कर लीजिए, जो, अ, स्पोर्ट्स के नेम होते हैं उनके आगे भी हम articles नहीं लगाते हैं, बिफोर नेम्स ऑफ स्पोर्ट्स। ठीक है, जैसे कि इसका एग्जाम्पल लेता हूँ, she plays tennis, she plays tennis. तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, शी प्लेज द टेनिस नहीं होगा, ठीक है, शी प्लेज, uh, द क्रिकेट नहीं होगा, सिर्फ क्रिकेट ही होगा। एक और एग्जाम्पल ले लो, वी लाइक क्रिकेट, ठीक है ना। सो यहाँ पर वी लाइक द क्रिकेट नहीं होता है। ऑलराइट, रूल नंबर सेवन, आज का सेशन मुझे पता है थोड़ा सा फास्ट चल रहा है और क्योंकि हमारा लास्ट सेशन है तो इसको जल्दी से वाइंड अप कर लेते हैं हम, है ना। रूल नंबर सेवन के आगे आप लिख लो आपका, हाँ एक रूल लिख लो डिस्ट्रिक्ट वाला जो होता है, before the names of persons, villages, cities, districts, states and countries, states and countries. ठीक है, तो इनसे, इनसे भी पहले हम आर्टिकल का इस्तेमाल नहीं करते हैं। जैसे कि मैं कह रहा हूँ, अ, Anjali is a beautiful girl, is a beautiful girl. तो यहाँ पर आ अंजलि, दा अंजलि नहीं होता है, ठीक है, पर्सन का नाम है तो उससे पहले नहीं लगेगा, सिर्फ अंजलि ही होगा। ठीक है, उसके बाद आप लिख लो, अ, London is a big city, तो यहाँ पे द लंदन, आ लंदन नहीं होगा, ठीक है। ऑल राइट, उसके बाद आप लिख लो, आ, हाँ, Paris is the capital of France, is the capital of France, ठीक है। तो इनके आगे भी आर्टिकल द का इस्तेमाल आप नहीं करना, क्योंकि क्या है यहाँ पर सिटीज़ के नाम है, ठीक है, उनके स्टेट्स के नाम है, कंट्रीज़ के नाम है। <clears throat> उसके बाद आप एक रूल और नोट कर लीजिएगा इसके अंदर, आ, इसके अंदर हाँ एक रूल हमारा कुछ मिस हो गया है, एक सेकंड में देख लेता हूँ ज़रा हमने क्या क्या कर लिया है। आ, ठीक है, सब्जेक्ट भी कर लिया हमने और लैंग्वेजेस कर लिया, डिजीज़ कर ली हमने, सीजन, स्पोर्ट्स, हाँ हाँ एक रूल हमारा और रह गया, रूल नंबर एट, जो कि हमारा लास्ट रूल है। इसके अंदर आप लिख लो बिफोर द नाउन्स ऑफ, अब या फिर ऐसे लिखो before the nouns used after rank, after rank और या फिर रैंक ऑफ लिखते हैं हम इसको, है ना, रैंक ऑफ और लिखो टाइटल ऑफ, ठीक है, टाइटल ऑफ। तो यहाँ पर इनके बाद भी जब रैंक और टाइटल की बात हो, इनके बाद भी हम आर्टिकल का इस्तेमाल नहीं करते हैं। <clears throat> एग्जाम्पल लेता हूँ, मैं कहता हूँ he was promoted, he was promoted to the rank of colonel, to the rank of colonel, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है यार, देखो रैंक ऑफ द कर्नल नहीं होगा, ठीक है ना, रैंक ऑफ कर्नल होता है खाली, ठीक है। उसके बाद he was, uh, given the, he was given the title of, title of Nawab, ठीक है। सो इसको ऐसे मत बोलना ही, he was given the title of the Nawab या फिर रैंक ऑफ द कर्नल, ठीक है, ऐसा नहीं होता है। जब भी रैंक ऑफ और टाइटल ऑफ होता है इसके बाद भी हम आर्टिकल का इस्तेमाल नहीं करते हैं। डन। सो यार इसी के साथ हमने अपने articles चैप्टर को भी वाइंड अप कर लिया है। मुझे उम्मीद है आज का सेशन, मुझे मालूम है बहुत ही छोटा सेशन था ये, बट हमने सारे रूल्स बहुत ही जल्दी जल्दी क्विक क्विक हमने देखे हैं। और मैं आपको जो मेरा जो तरीका होता है, मैं आपको इंसानी भाषा के अंदर पढ़ाना प्रेफर करता हूँ, ठीक है। और क्योंकि बुक लैंग्वेजेस में तो अगर मैं वही किताबी भाषा के अंदर आपसे बात करूँगा सो इससे बेटर है कि मैं आपको एक बुक दे देता हूँ, आप बुक पढ़ते रहो, ठीक है ना, वहाँ पर भी तो सब कुछ लिखा ही होगा, आपको सारे रूल्स मिल जाएंगे, आप पढ़ लोगे। बट मेरा आपको पढ़ाने का ऑब्जेक्टिव यही है कि एक जो इंसानी भाषा होती है जिसके अंदर हम ईजिली समझ सकते हैं चीज़ों को, उसके अंदर मैं आपके पास लेक्चर को डिलीवर करूँ। सो, मुझे उम्मीद है यार आप सेशंस को एंजॉय कर रहे हैं और अपनी एक्सरसाइजेज जो मैं आपको दे रहा हूँ, क्वेश्चंस जो आपको दे रहा हूँ वो प्रॉपर आप करते जा रहे हैं और मुझे उम्मीद है कि आपको धीरे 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 अपनी ग्रामर के अंदर इंप्रूवमेंट मिल रहा होगा। सो, uh, आपकी ग्रामर अभी किस लेवल तक पहुंची है, क्या आपको कुछ इंप्रूवमेंट फील हो रही है या नहीं हो रही है, मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर ज़रूर बताना। और मुझे ये भी ज़रूर बताना कि हम नेक्स्ट जो हमारा चैप्टर होगा वो हम कौन सा स्टार्ट करें। सो यार मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट सेशन के अंदर। और आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही साथ Bell icon ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि हमारी वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक हमेशा ऑन टाइम पहुंच जाए। सो मुझे दीजिए इजाज़त यार, मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट सेशन के अंदर। Till then bye bye, take care.